आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV। इस वक्त हम वरिष्ठ पत्रकार, आंबेडकरी बौद्ध आंदोलन के पुरोधा, संविधान के जानकार और तमाम जो मामले देश में उठते हैं, जो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स, बहुजनों के लिए होते हैं, उन सब मामलों के जानकार प्रोफेसर पत्रकार Ranjeet Meshram इनके साथ है और बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर यहाँ चर्चा हो रही है। जो सबसे महत्वपूर्ण विषय है जो है जातिगत जनगणना और रिजर्वेशन, क्योंकि हमने देखा है कि आरक्षण के मामले पर तरह-तरह की भ्रांतियां हैं। उन भ्रांतियों को थोड़ा कम करने की हम कोशिश इस मुलाकात के जरिए करेंगे। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत। सबसे पहले यह है कि जब देश आज़ाद हुआ तो ये बात कही गई कि जो दबे कुचले लोग हैं, जो वंचित रहे हैं, तो जब संविधान के सभा में डिबेट चल रही थी, जब रिजर्वेशन का मुद्दा उठा, तो क्या ज़रूरी था कि यहाँ के जो दबे वंचित कुचले लोग हैं या बहुजन है, उनको आरक्षण देना बहुत ज़रूरी था? इस पर चर्चा क्यों हुई?
नहीं, इसका कारण ऐसा है कि अंग्रेज तो केवल 200-250 साल थे, उसके पहले से भी ये भारत है।
जी।
तो यहाँ एक व्यवस्था का राज था, वो कायदे का राज था ऐसा नहीं बोल सकते।
जी।
तो उस वक्त में अगर और बारीकी से अगर कहें तो चातुर्वर्ण की समाज व्यवस्था थी और वो समाज व्यवस्था वैसे ही होते तक 1947 तक की वो आई।
जी। हम्म, हम्म।
तो उसमें एक काफ़ी बड़ा तबका ये सारी बातों से ये वंचित रहा।
जी।
फिर वो शैक्षणिक भी हो सकती, सामाजिक भी हो सकती, या जीवन के उन्नति का हर क्षेत्र उनसे पिछड़ा रहा।
जी।
तो ये बात उसलिए इसलिए बहुत गंभीर हो गई कि मैं थोड़ा और एक मिनट अगर विस्तार से बोलूँ तो बाबा साहब इसीलिए बहुत बार बोलते थे कि अंग्रेजी की हुकूमत के बाद में हम किस बात के लिए यहाँ पर स्वतंत्रता की लड़ाई लड़ रहे।
बिल्कुल विस्तार से बोलिए। जी। हम्म।
वो मराठी में अगर कहे है स्वातंत्र्य कशासाठी, ये स्वतंत्रता किस लिए, ये बात आप क्यों नहीं तय करते। तो उस हर बात में हर वक्त में बाबा साहब को ये समझाया जाता था कि पहले स्वतंत्रता मिलाएंगे, बाद में फिर उसको सोचेंगे।
हम्म।
बाबा साहब कहते थे कि आपका रोड मैप जो है कि हम स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद में ये देश इसी रास्ते से लेके जाएंगे, ये अगर आपकी स्पष्टता हो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा।
जी।
लेकिन उनके बाद में पहले सामाजिक की पहले राजकीय, ऐसा एक विवाद खड़ा किया जाता था और पहले राजकीय ऐसा बोल के उनको हर बार मौन किया जाता था। और प्रीतम बाबू आपको मैं और, और एक बताऊंगा कि स्वतंत्र स्वतंत्रता के माने 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतीस के सैंतालीस के पहले मई के महीने में उन्नीस सौ सैंतालीस में उन्होंने स्टेट एंड माइनॉरिटीज, जिसको राज्य समाजवाद बोलते, वो संविधान सभा को दिया था। मेरी बात मानिए, बोले कि स्वतंत्रता मिलने के बाद में इस देश का राज्य कारोबार इस मार्ग से चलेगा, ये आप तय करने के लिए मैं बहुत कठोर मेहनत से ये प्रबंध लिखा हूँ, उसको आप मानिए करिए। तो आपका जो सवाल है कि क्यों ये गरज पड़ी, गरज इसलिए इसलिए थी कि सत्तर अस्सी प्रतिशत लोग ये सब सभी बातों से वंचित थे, इसलिए गरज।
एक महत्वपूर्ण बात और डिस्कस हो रही है पिछले कुछ सालों से, जिस तरह से आर्थिक आधार पर आरक्षण, क्योंकि जातिगत आधार पर आरक्षण तो है, उसको आर्थिक आधार पर किया गया। ये आर्थिक आधार पर जो आरक्षण दिया गया, क्या इसको हम संवैधानिक मानेंगे?
नहीं, संवैधानिक तो नहीं मान सकते, क्योंकि आरक्षण का जो मूल आधार है वो शैक्षणिक और सामाजिक बैकवर्डनेस है, और आर्थिक आधार का ये मूलाधार हो नहीं सकता। अगर आर्थिक आरक्षण अब उन्होंने तो दे दिया, उन्होंने तो घटना दुरुस्ती भी की, 103वीं घटना दुरुस्ती किया, फिर उनको सर्वोच्च न्यायालय ने पिछले नवंबर को उनको मान्यता भी दे दी। इसके बावजूद भी ऐसा लगता है व्यक्तिगत स्तर पर कि उनको आरक्षण नहीं बोलना चाहिए था। वेलफेयर की कई योजनाएं होती, उनमें से उनको देना था, नहीं देने के बारे में नहीं कह रहे। अब उन्होंने उसमें बोला कि सैंसठ हजार मासिक उत्पन्न जिसका होगा वो आर्थिक आरक्षण का दावेदार बनेगा, जिसकी पाँच एकड़ खेती से कम होगी। ठीक है, उन्होंने जो नॉर्म्स किए होंगे, लेकिन उनको आरक्षण के वर्गवारी में डालना तो जो मूल है, जो संवैधानिक मूल है, उसको धक्का देने का षड्यंत्र तो नहीं है, ऐसा कभी।
बिल्कुल, जैसे हम देखते हैं कि पूरे देश में पचास प्रतिशत से ज़्यादा OBC है, OBC जातियाँ है, बहुजन जातियाँ है, और जिनको दस प्रतिशत आरक्षण दिया है वो केवल तीन प्रतिशत है। तो ये प्रतिशत का भी जो मामला है, क्या इसमें भी अन्याय हुआ, ऐसा नहीं लगता आपको?
हाँ हाँ, शत शत प्रतिशत अन्याय हुआ है। ये ये सोच ही गलत है।
वो आरक्षण शब्द वहाँ नहीं डालना था। उनको देना, देने का है तो दो ना। कल्याणकारी योजनाओं में से एक योजना इस लिहाज से देना चाहिए था। लेकिन आरक्षण की जो वर्गवारी, उसकी जो सोच है कि व्यवस्था में जो समूह शैक्षणिक और सामाजिक दृष्टि से मागास रहा, पीछे रहा, संधि वंचित रहा, उसको ऊपर लाने के लिए इतना प्रतिशत, और वो इतना उनका जन जन समूह है, इसलिए इतना इनको मिलना मिलना चाहिए। ये जो तय हुआ तो आर्थिक आरक्षण लेने वाले ये सामाजिक और शैक्षणिक स्तर पर मागास है, ऐसा नहीं बोल सकते।
हम्म, हम्म,
वो ठीक है, वो गरीब है, ठीक है, वो उनके ओपन कैटेगरी में पीछे रहे होंगे, लेकिन वो सामाजिक उन पर अन्याय हुआ, उन पर सांस्कृतिक अन्याय हुआ, वो समाज में निचले स्तर पर हुए, वो हेट्रेड हुआ उनका उनका सामाजिक मूल्य कम था, ऐसा नहीं है ना ये बात, इसलिए वो जायज़ नहीं लगता।
बिल्कुल। एक बात और आपसे जाननी थी कि जब ये सारे संविधान का ड्राफ्टिंग चल रहा था और फिर रिजर्वेशन की बात बाबा साहब उस ड्राफ्टिंग में ला रहे थे, क्या ऐसा कोई है कि किसी ने कहा बाबा साहब को कि ये जो पिछड़ा वर्ग है, यानी जिसको हम अदर बैकवर्ड क्लासेस कहते हैं, कि इनके लिए भी रिजर्वेशन का प्रावधान करे, ये किसी ने कहा या बाबा साहब की अपनी सोच थी कि इन लोगों को भी रिजर्वेशन मिले?
ये तो थोड़ा स्पष्ट, थोड़ा विस्तार से बताना चाहिए।
जी।
बाबा साहब को जितनी लोकप्रियता है उससे कुछ ज़्यादा वो गुस्से के पात्र भी है, और वो गुस्सा अधिक मात्रा में अज्ञान से है।
जी। हम्म, हम्म,
यहाँ एक बात है कि वो जब पढ़ने गए 1916 में, तब से लेके तो उनके महापरिनिर्वाण तक
हम्म।
मैं उनका एक अनुयायी करके उनकी मैं तारीफ कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है। निष्पक्ष भाव से अगर मैं कहूँ तो डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर यही एक शख्स है इस देश में कि जिन्होंने पहले इस देश की समाज व्यवस्था को समझने की कोशिश किया। वो केवल अस्पृश्य कैटेगरी में पैदा होने के कारण वो ये समाज व्यवस्था के खिलाफ में गए, ये बहुत ही नाममात्र सत्य है, अर्ध सत्य है।
हम्म, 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 अर्ध सत्य है।
असल में उन्होंने यहाँ की समाज व्यवस्था से पहला उनका एमए का जो थीसिस है वो कास्ट पर है, समझे ना।
हम्म।
उनका हर जो अभ्यास है, आप जो बोल रहे हैं उस बात को मैं वहाँ वहाँ लेके आता हूँ।
उनको तो संविधान सभा ने 15 अगस्त के बाद 29 अगस्त उन्नीस को मसूदा कमेटी का चेयर बनाया बनाया, एक दिन पहले सदस्य बनाया, दूसरे दिन अध्यक्ष बनाया। 29 अगस्त के पहले 29 अगस्त उन्नीस से संविधान लिखने की ज़िम्मेदारी का उन्होंने वहन किया।
जी।
उन्होंने इस देश के लोगों ने पहले ये समझना चाहिए, उन्होंने 1946 को 1946 को हुवेर शूद्राज लिखा है।
जी।
अब जो शख्स संविधान सभा में जाने के पहले इस देश का शूद्र कौन होता है, शूद्रों ने भी शूद्रों का अभ्यास नहीं किया।
हम्म।
उन्नीस में उन्होंने द अनटचेबल्स लिखा। ये बात का, ये बात का मूल था, मूलगामी फर्क लोगों ने समझना चाहिए कि बाबा साहब आम्बेडकर ठीक है, ऐसा कहते कि दलितों के नेता है, वो दलितों के नेता उनको उस उसमें आना पड़ा, लेकिन शुरू से समाज व्यवस्था ने या व्यवस्था ने या धार्मिक व्यवस्था ने या कहे हिंदू व्यवस्था ने जिस समूह को संधि वंचित रखा, अपॉर्चुनिटी से दूर रखा, जो उन्नति के रास्ते पर सोच भी नहीं सके, वो केवल भौतिक जीवन में नहीं मानसिक रूप से भी बहुत गुलाम थे।
हम्म। हम्म।
उन लोगों को ये क्यों हुए, वाई सो, इसका मूल बाबा साहब ने पहले ढूंढ के निकाला और इसका हल क्या हो सकता है, तो ये हल होते सकते।
जी।
तो पहले उन्होंने शूद्रों का, वो शूद्र नहीं थे, वो अस्पृश्य थे उनके कैटेगरी के हिसाब से, लेकिन शूद्रों का सबसे मूलगामी अभ्यास अगर किसी ने किया होगा संविधान सभा में जाने के पहले 1946 में उन्होंने द शूद्राज लिखा। और आपको ये सुनकर ताजुब लगेगा कि उस किताब को उन्होंने महात्मा फुले जी को अर्पित किया।
समर्पित किया जी।
अब ये केवल अर्पित तक की बात नहीं आती है, हर बार जब किताब लिखते थे तो उनकी जो अर्पण पत्रिका जो लिखती थी वो बहुत बेहतरीन रहती थी।
हम्म।
महात्मा फुले जी को देते वक्त उन्होंने लिखा, महात्मा फुले आधुनिक भारत के महान शूद्र, ये लिखा है उन्होंने, महात्मा फुले आधुनिक भारत के महान शूद्र जिन्होंने
हम्म।
हिंदू व्यवस्था का जो मागास वर्ग है, इनको उच्च वर्णियों ने कैसा गुलामी में गुलामी में रखा, इसका ज्ञात कर दिया। इसी साथ विदेशी सत्ता से, सत्ता के तुलना तुलना में, विदेशी सत्ता के तुलना में सामाजिक सत्ता किसकी है, इसका आगाह करने का पाठ दिया, वे महात्मा फुले को ये किताब समर्पित।
हम्म।
माने उनके मन में शूद्रों के ऊपर में भी उच्च वर्णियों की सत्ता है, इसकी जानकारी महात्मा फुले जी ने की है।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो संविधान लिखने के पहले ही उनके दिमाग में था कि इस देश में एक बहुत बड़ा वर्ग जिनको शूद्र कहते हैं, उनको आज की भाषा में OBC कहते हैं, ये वर्ग समाज व्यवस्था के बंधन के कारण पीछे रहा, उसको विकास की संधि मिलना चाहिए। और इसलिए उन्होंने फिर वहाँ ताजुब की बात है कि अंग्रेजों ने शेड्यूल कास्ट, ये कोई शेड्यूल कास्ट ये कोई जाति का नाम नहीं है, इस देश में एक ऐसा अस्पृश्य समूह है, उसकी सूची तैयार किया, इसलिए वो शेड्यूल कास्ट, कास्ट की सूची। वही अंग्रेजों ने आदिवासियों की सूची किया तो उनका नाम दिया एसटी, ट्राइब की सूची। सूची न होते हुए भी मैं ऐसा कहता हूं कि इस देश के OBC ने पीढ़ी दर पीढ़ी बाबा साहब का उपकार मानना चाहिए कि सूची नहीं होते हुए भी शेड्यूल कास्ट की जातियों की सूची थी, शेड्यूल ट्राइब्स की जातियों की सूची थी। अदर बैकवर्ड क्लास जिसको हम शूद्र कहिए, उसका पूरा कैनवास तैयार नहीं था, उसकी सूची भी तैयार नहीं थी।
हम्म।
उसके बावजूद केवल उन्होंने जो हुएर शूद्राज में ये शूद्र क्यों रहे, ये व्यवहारिक रूप से इस देश के राजा थे, ये उच्चवर्णीय और वो झगड़े में ये कैसे बंदिश होके शूद्र बने, ये कंक्लूजन पर जब वो आए तो उनको लगा तो ये समाज व्यवस्था के बलि है, ये हिंदू व्यवस्था का बिना अपराध किए इतना बड़ा ये समूह का बलिकरण हुआ है।
हम्म।
इसलिए इनको उस वक्त में संविधान सभा के जो गणमान्य थे वो गणमान्य काफी बाबा साहब का विरोध किए कि जिसका कैनवास नहीं है, जिनकी जातियों की सूची नहीं है, इसके बावजूद में आप संवैधानिक तरतूद कैसे कर सकते हैं?
हम्म।
जो 340 में अदर बैकवर्ड क्लास के लिए जो प्रोविजन है,
हम्म।
341 में एससी को है 342 में एसटी को है।
यानी पहला प्रावधान OBC के लिए बाबा साहब ने किया।
बाबा साहब के सूची न होते हुए
जी।
और अदर बैकवर्ड क्लास का कैनवास तैयार न होते हुए इतिहास के आधार पर और बाबा साहब के अभ्यास के आधार पर उन्होंने, आप मानोगे नहीं किया, उन्होंने कई दाखिले दिया वहाँ पर कि ये शूद्र ये इस देश में समूह है और वो जख्मी है समाज व्यवस्था का, वो पीछे रहा है।
हम्म।
हो सकता है अस्पृश्य अस्पृश्य और शूद्रों में कोई 19-20 का फर्क हो, लेकिन वो वो भी पीछे रहा है।
जी।
तो फिर कैसा करें? तो फिर उन्होंने प्रोविजन रखो उनमें पहले, लेकिन आप प्रोविजन करो, फिर वहाँ पर एक प्रोविजन रखो कि OBC में कितनी जातियाँ आती है, ये ढूँढने के लिए एक आयोग का निर्माण करेंगे। जो यहाँ पर सत्ताधारी होंगे वो सत्ताधारियों का पहला काम है कि उन्होंने एक आयोग का निर्माण करे और भारतीय समाज में या हिंदू समाज में शेड्यूल कास्ट छोड़ के, शेड्यूल ट्राइब छोड़ के जो लोग, जो वर्ग समूह अदर बैकवर्ड क्लास में वो कौन सा है ये ढूंढ कर निकाले, उसके लिए एक आयोग करे। वो भी उन्होंने लड़ झगड़ कर किया। अब वो उन्होंने बाद में सत्ता प्राप्ति के बाद क्यों नहीं किया, ये बाबा साहब का गुनाह नहीं है।
जी। एक बात और महत्वपूर्ण है कि राजनीति चल रही है कि जातिगत जनगणना होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, कुछ पॉलिटिकल पार्टियां इसका समर्थन कर रही है। कितना ज़रूरी है कि सबको न्याय मिले, इसलिए जातिगत जनगणना जो है होनी चाहिए?
नहीं, वो जातिगत जन जनगणना, ये जो शब्द जाति पर पर जो प्रेस कर रहे हैं ना, जाति पर प्रेस जो कर रहे हैं, समाज व्यवस्था में शूद्र के नाते या अदर बैकवर्ड क्लास के नाते शैक्षणिक और सामाजिक दृष्टि से मागास कौन सी जातियां रही उनकी जनगणना चाहिए, ऐसा बोलना चाहिए।
जी। हाँ। हम्म। जी।
वो जो बोला जा रहा था जातिगत जनगणना हो रही है, उसमें एक षड्यंत्र है।
हम्म। जी।
भारतीय समाज में सामाजिक और शैक्षणिक रूप से समाज व्यवस्था के कारण कौन सा समूह है जो पीछे रहा, उनकी जातिगत जनगणना होना चाहिए।
हम्म, हम्म,
तो उसमें गलत क्या है? उसमें वो अगर हो जाए और वो कितने मात्रा में है, उनकी अगर संख्या संख्या मालूम पड़े तो उसमें डर क्या है? उसमें वो मालूम तो पड़ना चाहिए। उसमें अगर अलोकेशन अगर किसी निधि का करना है,
हम्म, हम्म।
उसमें भय क्यों है ऐसा? उनका अगर मोटा आंकड़ा अगर मालूम पड़ा तो उसमें डर क्यों? फिर ये भी तो मानना मालूम होना चाहिए ना कि इतनी मात्रा में लोग केवल समाज व्यवस्था। इसलिए क्या हुआ, कभी कभी ऐसा लगता है कि सत्ता बदल हो गई, व्यवस्था बदल तो नहीं हुई ना।
व्यवस्था बदलनी है।
उन्नीस में अंग्रेज गई, एक दूसरी हुकूमत आई। असल में हुकूमत नहीं, वो सत्ता आई। अब उसको आज लोग हुकूमत समझ रहे हैं, वो संसद का राज समझ रहे हैं। ऐसा नहीं है, वो किसी पार्टी का राज है, ऐसा थोड़ी है। ये कोई पक्षशाही नहीं है। संसद में बहुमत है करके बहुमत का राज नहीं है। यहाँ पर जो तय किया है वो मार्ग का राज चाहिए।
बिल्कुल।
अब वो मार्ग छोड़ के सब सारी बातें बहुसंख्या के शब्द में बहुमत का, व्यूज का, हेट्स का नहीं। तो ये जो ये जो थोड़ी बारीकियां है, अब जा, जाति के जनगणना का रूप में उससे जातियां और उभर के आएगी और ये आएगी और वो आएगी, तो मालूम तो पड़े उसमें क्या तकलीफ क्या है। होना चाहिए ना उसमें जाति के जनगणना अगर होती है तो इतना बड़ा समूह ये शैक्षणिक और सामाजिक दृष्टि से मागास रहा, वो हमेशा के लिए रखना चाहिए, ऐसा भी नहीं है।
हम्म।
उनकी कितनी तरक्की हुई नहीं हुई उसका इंडेक्स करना चाहिए। तकलीफ क्या है इन बातों पे सोचना।
बिल्कुल, एक महत्वपूर्ण बात और रही है कि जब से आरक्षण का मामला सामने आ रहा है कि विशिष्ट वर्गों को आरक्षण दिया गया, तो एक भ्रांति आरक्षण के बारे में रही कि ये जो 1956 के बाद जो समुदाय बौद्ध धर्मी हुआ या जिसने धर्मांतरित किया, तो ये कहा जा रहा है कि सारा का सारा आरक्षण, सारी सरकारी योजनाएं, ये सारी इन 1956 के बाद के बौद्धों ने लूट ली, मार ली। ये जो भ्रम है, इसमें कितनी सत्यता है?
नहीं, यहाँ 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 सत्यता भ्रांति जो होती है, मिसअंडरस्टैंडिंग, भ्रांति और एक एक को दूसरे से लड़वाने का जो हेट है, द्वेष है, ये एक किसी सोच का वेपन है।
जी। हम्म। हम्म।
कोई भी नौकरी, कोई भी तरक्की, तरक्की का क्या है, तरक्की से संबंध संबंधित उस वक्त में गवर्नमेंट सर्विस से हुआ है। अब कोई सर्विस अगर कोई कोई पद की प्राप्ति हुई है, वो केवल कास्ट को मिली या अर्हता को मिली।
हम्म।
कोई भी अगर पद हो, कोई शिक्षक में लगा होगा, कोई रेलवे में लगा होगा, कोई बैंक में लगा होगा, कोई टेलीफोन्स में लगा होगा, वो केवल कास्ट से लगा कि अर्हता से लगा?
बिल्कुल, उसके
कास्ट और अर्हता दोन दोनों का समन्वय है।
दोनों।
कास्ट और अर्हता, अगर वह कहीं पर अगर अर्हता बोली होगी कि मैट्रिक पास चाहिए, कहीं पर बोला होगा कि टंक लेखन में इतना स्पीड चाहिए, कोई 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 अर्हता में होगा कि पेपर छुड़ाना होगा तो पेपर छुड़ाना पड़ेगा, कहीं पर लगा होगा कि पर्सनल इंटरव्यू लेना पड़ेगा।
जी। इंजीनियर चाहिए, बिल्कुल। हम्म।
तो केवल वो कास्ट से लगी नहीं, बाकी लोगों ने ये जो अर्हता है, जो पात्रता है, उसका जो रास्ता है, वो रास्ते पर जाना ही पसंद अगर नहीं किया होगा तो उसमें वो बौद्धों का क्या गुनाह है?
हम्म।
उन्होंने खाए कैसे?
हम्म।
नहीं, उन्होंने नहीं खाए। उन्होंने अगर पेट काट काट के अपने अपने उन्नति का मार्ग अगर शिक्षण से ही जुड़ा है, ये अगर उसको समझ गया तो सारे काम छोड़ के पहले उन्होंने स्कूल का दरवाजा देखा, तो उसमें गुनाह क्या है उसमें? वो वो केवल कास्ट के भरोसा है, कास्ट तो भरे सभी को मिला था
हम्म।
कि यहाँ तो मान लो कि अस्पृश्य 1800 के करीब जाती है, सभी को मिला था, लेकिन कास्ट के साथ अर्हता भी थी। अर्हता प्राप्ति की तरफ कमाल का दुर्लक्ष्य करने वाले उनको भड़काया गया। ये केवल कास्ट, वो तो उनको भी मिलता था।
एक बात और है कि केवल पूरा समाज नहीं तो शेड्यूल कास्ट ये जो कैटेगरी, ये जो सूची है, उसमें अन्य जो जातियां हैं बौद्ध महारों को छोड़कर, वे भी इस तरह का आरोप लगाती है कि इन्होंने हमारा सारा, इवन शेड्यूल ट्राइब इस सूची में नहीं आते, वो भी आरोप लगाते हैं कि सारा का सारा रिजर्वेशन देखा जाए तो बौद्धों के घर में चला गया, सारी नौकरियां बौद्धों के घर में चली गई, सारा पावर बौद्धों के घर में चला गया।
हाँ, तो उसके पीछे उसके पीछे एक वो आम्बेडकराइट नहीं होना चाहिए, या आम्बेडकर ने बताया हुआ मार्ग लेना ही नहीं चाहिए, या आम्बेडकर का मार्ग लिए तो बौद्ध होना पड़ता है। ये जो भ्रांतियां हैं, बा, बाबा साहब का जो मूल सपना था इस देश का वो वो वर्ग समूह जो व्यवस्था के कारण पीछे रहा, अउन्नत रहा, मागास रहा, वेरी बैकवर्ड रहा, उस वर्ग के उन्नति का जो मार्ग है वो उन्नति का मार्ग ऐसा ऐसा है।
हम्म।
उनमें से एक एक महत्वपूर्ण मार्ग बौद्ध धर्म की स्वीकार करना भी है। बौद्ध धर्म का स्वीकार करना वो उन्नति के मार्ग में एक अत्यंत महत्वपूर्ण मार्ग भी है। राजकारण के तरफ में ध्यान देना उसमें से एक मार्ग वो भी है। पढ़ाई की तरफ ध्यान देना उसमें से एक मार्ग वो भी है। हमेशा संगठित रहना उसमें से एक मार्ग वो भी है। अंबेडकर को फॉलो करना मुक्ति का मार्ग लेना है, वो मुक्ति के मार्ग में बौद्ध होना ये भी एक महत्वपूर्ण मार्ग है। वो भ्रांतियाँ ऐसी फैलाई जाती है कि आम्बेडकर को एक संकुचित मात्रा में ऐसा फिट कर देते और वो भ्रांतियाँ तो वो कौन है जिनको गैर समझ लोगों के दिमागों में डाल के, एक को दूसरों के साथ लड़ा के और आम्बेडकर को ज़बरदस्ती जात पुरुष, ये किसी जाति का है। कभी कभी आम्बेडकर जिस जाति से आते हैं उस जाति के भी लोगों का कभी कभी थोड़ी गलती हो जाती है कि वो भी ये सावधानी को कैसे बरतना, इसके थोड़ा थोड़ा सा दुर्लक्ष्य हो जा हो जाता है।
दुर्लक्ष्य हो गया। हम हम्म हम्म हम्म।
उसके कारण क्या है, वो जात पुरुष के कैटेगरी में उनको बैठा दिए कि वो उस जाति के महापुरुष है। ऐसा नहीं है, वो मुक्ति पुरुष है। इस समाज व्यवस्था ने जिनको बंदीवान किया है, जिनको जख्मी किया है, जिनको मरणासन्न किया है, जिनको अज्ञानी किया है, जिनको आंखें होकर अंधे किया है, उन लोगों के उन्नति का मार्ग क्या हो सकता है, ये बताने का वो मुक्ति पुरुष है। वो मुक्ति पुरुष के मार्ग से जाना नहीं चाहिए। अगर जाए तो एक जबरदस्त एक उठाव आ जाएगा। इसलिए गलत फहमियां पहचानने की जो बात है वो एक षड्यंत्र है। वो
आप आपने जैसे कहा जातिगत जनगणना होनी चाहिए, बस उसका जो स्ट्रक्चर है कि कितना डेवलपमेंट हुआ है, कितना एजुकेशन मिला है, लेकिन अगर जातिगत जनगणना होती है तो यहाँ का जो अदर बैकवर्ड क्लास है उसको ज़रूर नए रास्ते मिलेंगे। मगर एक बात महत्वपूर्ण है कि जातिगत जनगणना या इस तरह के जितने भी आंदोलन हैं उसमें ये OBC वर्ग आंदोलित क्यों नहीं हो पाता?
वो आंदोलित इसलिए नहीं हो सकता कि बाबा साहब ने बौद्ध धर्म का स्वीकार किया,
जी।
थोड़ी भावनिक गलत क्या हो जाती और उसी वक्त में हिंदू हिंदुत्व की लहर आ गई या लाई गई।
हम्म। हम्म।
बाबा साहब को, मैं कि मैं अगर साम्यवाद को मानता हूँ तो मैंने अगर कहा कि I am Marxist,
जी। hmm.
I am Marxist बोले तो मैं किसी जाति का हूँ ऐसा नहीं होता।
नहीं।
मैं वर्ग संघर्ष के ऊपर में ध्यान देने वाला एक जीव हूँ। मुझे एक्सप्लॉयटेशन क्या होती है ये समझती है। मैं मेरे कल्याण का मार्ग मार्क्स ने जिस रास्ते से बताया उस मार्ग से, लेकिन जगह उसने कहा है कि I am Ambedkarist, तो आम्बेडकरिस्ट बोलते वक्त में उनको लगता है कि आम्बेडकर के नाम से एक जाति जोड़ने का जो
हम्म हम्म।
अब उसको क्या करेगी? ये प्रतिबद्धता की ये सोच को आम्बेडकर वादियों ने भी इसकी तरफ गंभीरता से ध्यान देना चाहिए। तो अदर बैकवर्ड क्लास के दिमाग में ये भर दिए कि अगर ये जाति जनगणना की इसमें अपन जाएंगे तो शायद हम आम्बेडकरी मार्ग से जा रहे ऐसी कैटेगरी में चले जाएंगे, और ये कैटेगरी में जाना माने अपने हिंदू धर्म को धोखा होगा। असल में हिंदू धर्म में रह के उनका कोई फायदा नहीं है। ये मालूम होने के बावजूद भी ये हिंदुत्व का एक ऐसा अम्ब्रेला उनके दिमाग में फिट करके रख दिए और उनको लगते हैं कि हमसे नीचे उन लोग हैं। वो जो दिमाग में उनके वर्गवारी डाल दिए, मेरे ऊपर कौन है, इसके बाद में मेरे नीचे भी बहुत लोग हैं, ये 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 खुशी में वो उस बात की तरफ में अज्ञानतावश या किसी के प्रचार का बलि होकर वो आते नहीं।
इसकी खुशी है। आप जाति गणना लीजिए या आरक्षण लीजिए, पहले तो बीजेपी ने उसको हरी झंडी दी थी, लेकिन आज रिजर्वेशन के मामले हो या जातिगत जनगणना हो, वो मंडल के विरोध में कमंडल लेके आए और आज पूरी तरह से विरोध कर रहे हैं। अब इतने में देखा जा रहा है कि कांग्रेस इस तरह की जातिगत जनगणना का समर्थन कर रही है। राजकीय दृष्टि से देखा जाए, उसका विश्लेषण किया जाए तो इसका जातिगत जनगणना का किस पार्टी को फायदा हो सकता है?
पार्टी के बजाय वो, वो जो OBC है, OBC वर्ग को काफ़ी फायदा हो सकता है।
जी।
वो पार्ट और फिर वो OBC का फायदा कौन से पार्टी ने कैसे लेना, वो वो पार्टी का मुद्दा होता है। लेकिन कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है कि भूमिका या वैचारिकता, ये जो राजकीय लड़ाई का बेस होता था, वो दिन ब दिन बहुत कमज़ोर होते जा रहा है और इतना कमज़ोर होते जा रहा है कि अभी का राजकारण ये सीधा व्यवहारवाद की तरफ जा रहा है, व्यवहारवाद की तरफ।
जी।
अब मैं एक छोटा छोटा सा एग्जाम्पल बताऊंगा कि जो मान्यवर शख्स भारत जोड़ो यात्रा के लिए कई महीने यात्रा करता है,
हम्म।
उसका मोटो बताता है कि मैं भारत जोड़ूंगा, लेकिन बोलते वक्त में वो कभी भी भारत जबान से नहीं निकले उसकी कोशिश करता है।
वो हिंदुस्तानी बोलता है।
ये ये हाँ हाँ वो ये ये जो व्यवहारवाद है, भारत जोड़ने को निकला हुआ शख्स जबान से भारत नहीं आना चाहिए इसकी पूरे कोशिश में रहता है। ये व्यवहारवाद जो है ये हमारे जैसे सोचने वाले को बड़ी तकलीफ दे होता है। एक शख्स को मैं अभी देखा कि पिछले साल वो कह, कहता रहा प्रेस कॉन्फ्रेंस लेके, India needs new constitution,
हाँ। हम्म।
Bharat को नए संविधान की गरज है।
इंडिया शुड डिबेट, भारत ने इसके ऊपर चर्चा करना चाहिए, तो क्यों नहीं करना चाहिए? अस्सी संशोधन हो गए, वो एक राज्य का मुख्यमंत्री प्रेस कॉन्फ्रेंस लेके ताकत से बोलता रहा, वो दूसरे साल एक सौ एक सौ पच्चीस फुट का बाबा साहब आम्बेडकर का पुतला अपने राज्य में बैठा है, जो पिछले साल नए संविधान की मांग करने वाला है। ये जो व्यवहारवाद है, एक नेता को मैं देखा कि सावरकर के विचारों के खिलाफ अगर कोई आया तो वो दिल्ली जाके समझाने लगा कि आपकी सावरकर से लड़ाई है या मोदी अडानी से लड़ाई है, आपने तो मोदी अडानी की लड़ाई में पड़ना चाहिए। और वही शख्स फिर बाद में एक हफ्ते के बाद अडानी को क्लीन चिट देता है। ये जो व्यवहारवाद जो है कि वैचारिक भूमिका लेने को बाबा साहब का हमेशा ये कहना था, कम से कम नेता ने तो भी अपने लोगों को वैचारिकता से इतना धूमिल नहीं करना चाहिए। जाति जनगणना का आधार राजकीय फायदा की तुलना में वैचारिकता का आधार होना चाहिए। हाँ, इस समाज व्यवस्था ने हमको शूद्र रखा है, हाँ, हमारी पीढ़ियां कई पीढ़ी तक के स्कूल और कॉलेज के पढ़ाई से दूर थी। हाँ, राजा होकर भी हमारी राज्याभिषेक को पंडित आता नहीं था, ये हमको मालूम है। ये इतिहास के पन्नों ने हमको मालूम ये सिखाया है कि हम शूद्र थे। शूद्र थे माने क्या थे, हम नीच स्तर पर के थे। और इतनी मात्रा में होने के बावजूद भी किसने किया हमको, क्यों किया, क्या वजह थी, ये अगर पीढ़ी ने ढूंढते निकाला, निकालते रहे तो उसमें गलत क्या है उसमें? और भी इतने मात्रा में लोग हैं, फिर उसका पॉलिटिकल गेन कौन लेता और कौन नहीं लेता, लेकिन वैचारिकता का आधार पूरा तोड़ देना डॉक्टर अंबेडकर की मूलाधार वैचारिकता का आधार है। केवल पुतला और उनका जयघोष ये कोई उनका, उनका पूरा आधार नहीं है।
सर, और एक बहुत बड़ी भ्रांति है जो है राजनीतिक आरक्षण को लेकर। ये बार बार किया कहा जाता है कि जो शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब्स या इन लोगों को जो राजनीति में आने के लिए, संसद में पहुंचने के लिए, विधानसभा में पहुंचने के लिए जिस तरह का आरक्षण दिया गया है वो संवैधानिक नहीं है, उसका एक समय सीमा तय कर दी गई थी और फिर कुछ राजकीय जो पॉलिटिकल पार्टी है उसका फ़ायदा लेने के लिए इस आरक्षण को आगे आगे और आगे बढ़कर ये अमृत काल तक लाए हैं, अमृत महोत्सव तक लाए हैं। इसको आप कैसे देखेंगे?
नहीं, फिर यहाँ पर बाबा साहब आम्बेडकर का नाम जोड़ा जाता।
जी।
उन्होंने पॉलिटिकल रिजर्वेशन तो कभी मांगा ही नहीं था।
उन्होंने तो हिस्सा मांगा था। इस देश का तुम दो ही बैठ के तय कर रहे, गांधी और जीना दोनों ही बैठ के तय कर रहे हैं। ये इतनी मात्रा में, इतनी संख्या में जो लोग हैं, इनके भविष्य का क्या? खैर, वो विस्तार से बातें कहने के बजाय अब तुम वहाँ भी भ्रांति फैलाते कि आरक्षण केवल दस साल के लिए थे। अभी आरक्षण का, आर्थिक आरक्षण का आ, सुप्रीम कोर्ट के पाँच सर्वोच्च न्यायाधीश के खंडपीठ ने निर्णय देते वक्त में एक सर्वोच्च न्यायालय की न्यायाधीशा ये कहती है कि ये आरक्षण केवल दस साल के लिए था। सर्वोच्च न्यायालय के खंडपीठ की एक न्यायाधीश कहती है कि आरक्षण केवल पाँच साल के, दस साल के लिए था। वो पॉलिटिकल आरक्षण है। एस सी एस टी और प्रस्तावित OBC इनको जो आरक्षण की तरतूद है 340, 341 और 342 ये संवैधानिक तरतूद है। इसके लिए कोई वर्ष की सीमा नहीं है। वर्ष की सीमा ये तो केवल राजकीय आरक्षण के लिए सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को मालूम नहीं होना। ये कैसा ही है ये ये देश मज़ाक बन रहा है कि अज्ञान की हँसी बन रहा है ये क्या? तो उस मात्रा में अगर सोचे, आज राजकीय आरक्षण अगर गया भी तो किसको दुख है? राजकीय आरक्षण का अभी तो पहली लाभार्थी, अभी जिस पार्टी का इस देश में राज है वो लाभार्थी है। अस्सी नब्बे प्रतिशत तो आरक्षण की सारी जगह उनकी पार्टी के लोग चुन के आ रहे। वो, वो तो वहाँ गए, वो तो बाबा साहब बोलते थे हमेशा, इसलिए उन्होंने दो उम्मीदवार की डिमांड रखी थी। वो वो करने के पीछे उन्होंने तो कई बार कहा था।
सेपरेट इलेक्टोरल की बात की थी।
तो सेपरेट इलेक्टोरल करने की बात इसलिए थी कि एक मतदार को दो वोट देने का जो अधिकार रहेगा, बात तो ऐसी है ना कि एक कॉन्स्टिट्यूंसी में अगर तीस परसेंट शेड्यूल कास्ट के लोग हैं और सत्तर प्रतिशत दूसरे लोग हैं, तो वो तो अपना ही मालूम, और वो ऐसा आदमी चुन के लाएँगे जो उठ बोले तो बैठने वाला आदमी, वैसे ही लोग चुन के आए। आज और आज पाँच सौ तिरालीस लोकसभा के सदस्य में एक सौ इकतीस आरक्षित है, उनके सामने आर्थिक आरक्षण का ठराव मंजूर होता है और वो कुछ नहीं बोलते।
और अभी वैसे ही लोग चुन के है सत्ता में।
इससे ज्यादा दर्दनाक बात क्या हो सकती है? कौन चुन के जा रहे हैं वहां पर? अगर लोग ये बोलते कि ये वो पार्टी के दलाल है तो क्यों नहीं बोलेंगे यार? वो बोलने के पीछे पीड़ा है, वो प्रतिनिधित्व नहीं है, वो गुलामी का प्रतिनिधित्व है। तो वो राजकीय आरक्षण के बारे में इतनी तीव्रता नहीं है।
एक आखिरी सवाल, ये तमाम जाति निहाय जनगणना हो या रिजर्वेशन हो, ये इस देश में कब तक, क्या जातिवाद है तब तक, या हिंदुत्व की संकल्पना है तब तक, या हिंदू राष्ट्र की संकल्पना है तब तक, कब तक ये रिजर्वेशन का मुद्दा या रिजर्वेशन इस देश में रहना चाहिए?
नहीं, विचारों की लड़ाई अगर समाप्त तो हो गई तो फिर ये रहना मुश्किल हो जाएगा। ये जातियों की लड़ाई जो हो रही है अभी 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 जैसा दिल्ली में पहलवान बैठे हैं तो वो जिस व्यक्ति के खिलाफ में वो आंदोलन चल रहा तो वो बोलते हैं कि वो हमारे क्षत्रिय समाज का है। अब वो गलत है कि सही है वो बात रह गई है। वो शख्स क्षत्रिय समाज का है तो कोई युवती बोलती मैं क्षत्रानी हूँ, तो न्याय निवाड़ा ये ऐसा जातिगतता की तरफ में जो जा रहा है वो वो तो गलत है, हाँ, वो तो वो तो ऐसा कर रहा है कि परंपरा के नाम पर, श्रद्धा के नाम पर जो वर्ण व्यवस्था को अदृश्य मार्ग से नए पृष्ठ में ये परोसा जा रहा है।
मनुस्मृति की तरफ जा रहा है,
और आप पूछे कि जाति और ये, तब हिंदुत्व का सीधा रास्ता संबंध जात जातियों से आता है, तो वो तो अंतहीन प्रक्रिया दिख रही है।
जाति से है,
अब हम अगर कहें कि आप सब बौद्ध हो जाओ तो उसकी उल्टी रिएक्शन आएगी, लेकिन हम तो कहेंगे, प्यार से कहेंगे। आप भाषण तो बहुत देते हो बुद्ध के ऊपर में, आप देश विदेश में जाके बुद्ध की महिमा गाते हो, तो खैर ये धर्म का चर्चा का विषय नहीं है, लेकिन एक बात तो सही है कि अगर दुख है तो उसका कारण ढूंढना पड़ेगा और कारण की नष्टता की तरफ में तुम्हारा निदान और समाधान लेके जाना पड़ेगा। अगर जातिगत अन्याय है तो फिर जातिगत आरक्षण होना चाहिए। अगर जातिगत मानूंगा, अभी भी दुनिया में कैलिफोर्निया में लड़ाई हो रही है, वहां पर मालूम कि विदेश में अपनी जाति की मानसिकता लेके गए हैं। यहाँ तो यहाँ थे ही थे, अभी इंग्लैंड में लेके गए, अमेरिका में लेके गए, वहां पर नौकरी में वो वहां पर तकरार कर रहे कि जो सड़ी गली मानसिकता यहाँ थी वो और पाल रही, केवल पाल रहे ऐसा नहीं है, वो विदेश में भी लेके जा रहे, विदेश वाले भी हैरान हो गए, कोई अच्छी चीज़ लेके जाते तो अच्छा था, वहाँ लेके जा रहे। वहाँ अब उन्होंने अभी कायदा कानून हो रहा है कि यहाँ पर जाति के ना, नाम से कोई कोई अन्याय करेगा तो देखिए वहाँ पर भी ओपन का, कास्ट अलग और बाकी आरक्षित कास्ट अलग, ये क्या है ये सब, इसके पीछे फिर हवा दे, दे रही है।
बात नहीं होगी, बिल्कुल।
उसका अंतिमता मुझे ऐसा लगता है कि ये जो 2014 में जो 31 परसेंट लेके एक पार्टी सत्ता पर आई,
जी,
वही पार्टी 2019 को 36 परसेंट लेके आई।
वो पार्टी को ऐसा लगता है कि इस देश में 40 प्रतिशत अगर हमने वोट की प्राप्ति किए और 60 का बंटवारा कर दिए, इसके पीछे भी एक ऐसा राजकारण दिखता है कि 14 में OBC का था, 19 में भ्रष्टाचार का हुआ, और ये 24 आते आते इतना ओपनली सार्वजनिक उपक्रम बेचना, ये लीगल है, वारसा से हमको क्या मतलब आता है, हम क्यों मानेंगे विसर्ग, वो सरकार का नहीं था, वो संवैधानिक सोच थी। अंग्रेजों ने हुकूमत संविधान सभा को दी थी, वो किसी पार्टी को दिया नहीं था। वो संविधान सभा ने सभी संविधान को मंजूर किया है। उस देश के उस वक्त के सारे प्रतिनिधियों ने इस देश का वहन, इस देश का राज्य कारभार, इस देश का भविष्य, इस देश की पीढ़ी का भविष्य ये रास्ते से जाएगा, ये उस वक्त में तय किया था। ये किसी व्यक्ति विशेष ने नहीं किया था। वो भविष्य को संवैधानिक कटघरे में बाबा साहब ने बांधा था। ये केवल बाबा साहब ने पूरी सोच दिया, ऐसी भी भ्रांति नहीं है। जो सोच उस वक्त की संविधान सभा ने वो संविधान ढांचे में बाँध के सत्तर पचहत्तर साल में आप होते कौन है? आप केवल बहुमत में आए हैं। पूरी जीवन की पीढ़ियों का रास्ता बदलने का आपको ये ये किसने दिया है? ये नहीं हो सकता ऐसा। ये ये जो बातें ऐसी हो रही है, और उन्होंने तो उनको दिमाग में ऐसा आया क्योंकि save merit save nation, welfare state को बोलना पसंद नहीं करते। ये टैक्स पेयर्स का पैसा है बोलते, ये फूकते बोलते, ये मुफ्त को रहे बोलते। माने वेलफेयर की बात करना, धर्मार्थ बात करना, पीछे रहे आदमी को सहायता देना, उंगली पकड़ के उसको खड़ा करना, ये जो सोच थी उसको ये इस ढांचे में डाल दिए कि टैक्स पेयर्स का पैसा है। कैसा टैक्स पेयर्स? ये तो दवाई भी लेता है तो भी टैक्स देता आदमी, ये तो पिक्चर सिनेमा भी देखने जाता है तो टैक्स देता है आदमी। कितना कैसा ये माने ये सोच है। और उनको मुफ्तखोर बोलते, फुकट के खाने वाले। ये आरक्षित समूह को जो ना, और ये वैसा वैसा ओपन क्लास को ये अच्छा लगता रहा। वो ओपन कास्ट के कौन लोग हैं, वो जाति है, उनका नाम लेने की गरज नहीं है। और जैसा जैसा प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, वैसे वैसे इस देश की श्रीमंत जातियाँ जो है, जिनके हाथों में कारोबार है, जिनके हाथों में पीढ़ीदात कारोबार है, जो कारोबार के सिवाय जीना नहीं चाहते, उनके पीढ़ी दर पीढ़ी कोई पीढ़ी पर सेना में कोई सैनिक नहीं होता। सैनिक तो छोड़ो, कोई अधिकारी भी बनना नहीं चाहते, वो केवल हम व्यापारी ही है। ऐसी सोच वाली जो जातियाँ है, जो श्रीमंत बनी बैठी है, उन्नीस से 2023 तक जितना पैसा बहा, 80 प्रतिशत पैसा उनके पास गया, और जो केवल नौकरी पर आया वो पगार के रास्ते उनके घर में आया, झोपड़ी का शायद माड़ी बनाया होगा, उनके पास पैसा नहीं आया। उनके पास में एक अच्छी सोच आई, अच्छे जीवन जीने का तरीका है, धन का कुबेर नहीं है। जिनके हाथ में धन का कुबेर आया है, वो अब उनके ऊपर जो बंधन था कि इतने उद्योग सरकार के रहेंगे, इतने उद्योग खाजगी रहेंगे, ये जो संतुलन था, ये पूरा संतुलन खराब करके वो कारोबारी के हाथ में, वो कारोबारी और वो ओपन कैटेगरी में आने वाले लोग, ये अगर 40 प्रतिशत होते हैं तो ये 40 प्रतिशत के इसमें हम सत्ता पर आ सकते। ये सोच इस देश में जिस पार्टी की अभी सत्ता है उन्होंने सोचा, और ये जो बचे साठ है इनको हम बंटवारे में जरूर डाल देंगे। इस कारण के, उस रचना के कारण ये सब सारा हो गया। लेकिन थोड़ा दुर्भाग्य हो गया है कर्नाटक ने, वो साठ प्रतिशत बट नहीं पाया, क्यों नहीं बट पाया वो अलग बात है, और एक नया धक्का मिल गया उनका। ये इसके पीछे हिडन एजेंडा है, छुपा हुआ एजेंडा है। खाजगीकरण के पीछे, सार्वजनिक उपक्रम बेचने के पीछे ये सत्ता प्राप्ति की एक गोटिया है, ये सोच है, ये अदृश्य सोच है, ये नया गेम है, ये नए गेम को भी हम।
बिल्कुल इस नए गेम को समझना चाहिए। और जैसे कि चर्चा चल रही थी कि आरक्षण कब तक, तो इस देश में जब तक हिंदुत्ववादी मानसिकता है, जब तक जातिवादी मानसिकता है, जब तक शोषण वाली मानसिकता है, तब तक ये आरक्षण जरूरी है। सबको समान न्याय देना बहुत ज़रूरी है। Ranjeet Meshram साहब, आपने अपना बहुमूल्य वक्त दिया AWAAZ INDIA TV के लिए और इतने गंभीर और महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV।